दिल्ली की सत्ता का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर ही गुजरता है। पिछले चुनाव में बीजेपी ने उत्तर प्रदेश के सहारे ही प्रचंड जीत हासिल की थी, मगर इस बार कमल की राह में कांटे ही कांटे हैं। इसीलिए PM Modi लगातार यूपी की जनता को साधकर अपनी राह आसान बनाने में जुटे हैं। आज भी प्रवासी भारतीय दिवस कार्यक्रम में उन्होंने एक तीर से दो निशाने लगाए। PM Modi Congress पर बरसने का कोई मौका नहीं छोड़ते, मंच चाहे जो भी हो, PM Modi इतिहास के सहारे Congress पर जोरदार प्रहार करते हैं। आज भी जब वो Varanasi में प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन में शिरकत करने पहुंचे तो भी उनके निशाने पर Congress ही थी। पीएम ने मंच से ही इतिहास को याद दिलाकर विपक्षी पार्टी पर वार शुरू कर दिए। उन्होंने कहा कि पहले लोग कहते थे कि भारत बदल नहीं सकता, लेकिन हमने इस सोच को ही बदल दिया है। आज भारत अनेक मामलों में दुनिया की अगुवाई कर रहा है। इतना ही नहीं, PM Modi ने पूर्व पीएम Rajiv Gandhi के बहाने एक बार फिर भ्रष्टाचार को लेकर Congress को घेरा। उन्होंने कहा कि देश के एक पूर्व प्रधानमंत्री ने कहा था कि अगर सरकार एक रुपया भेजती है तो पंद्रह पैसे ही गांव में पहुंचता है। जिस पार्टी ने कई साल तक राज किया, उसी पार्टी के प्रधानमंत्री भी कुछ नहीं कर पाए। हमारी सरकार ने तकनीक का इस्तेमाल कर इस लूट को खत्म किया। अब हम सब्सिडी का सारा हिस्सा सीधे Bank Account के जरिए लोगों को सीधे पहुंचाते हैं। अगर हम पुरानी नीति से पहुंचते तो करीब साढ़े चार लाख करोड़ से अधिक की संपत्ति की लूट हो जाती। PM Modi ने भले ही पूर्व पीएम Rajiv Gandhi का नाम न लिया हो, लेकिन वो अक्सर उनके सहारे Congress पर हमला बोलते हैं। विपक्षी पार्टी Congress पर बरसने के साथ साथ आज पीएम ने प्रवासी भारतीय दिवस कार्यक्रम में अपनी सरकार की पीठ भी थपथपाई। उन्होंने कहा कि आज करोड़ों लोग हमारी योजनाओं का लाभ ले रहे हैं। उज्ज्वला योजना से लेकर आयुष्मान योजना तक आज आराम से जिंदगी जी पा रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने प्रवासियों को सौगात देते हुए कहा कि सरकार चिप वाला पासपोर्ट लाएगी। PM Modi ने अपने संसदीय क्षेत्र Varanasi में जहां जनता को साधा तो वहीं विपक्ष पर भी प्रहार किया। DB Live की रिपोर्ट।